बच्चों का मुंदन कराने देवगर आ रहा कार अनियंत्री थोकर पेर से ठकराई पांच लोगों की मौत सुबह के चार बजे चालक को निंद आने से हुआ दर्दनाक हादसा सभेद रंकी कार में कुल नौ लोग सवार थे सभी बिहार के आरास से अपने जुणवा बच्चों का मुंदन कराने देवगर आ रहे थे तभी देवगर आने से ठीक पहले चालोक को जब की लगी और पल भर में पुरा परिवार उजड़ गया हादसे में पांच वर्षे जुड़ुआ बच्चे अभिनंदन और नंदनी की मौके पर ही मौत हो गई इन दोनों बच्चों का मुंदन होना था और बच्ची की मान नेहा का भी अस्पताल में मौत हो गई इसके साथ ही नेहा की मान और नानी की भी मौत हो गई घटना सुक्रवार के सुबर चार बजे की है हादसे के बाद घटना अस्तल पर चीख भुकार मच गई सफेद रंग के सुब डिजायर कार सड़क किनारे लेप्टस के पेड़ में जोड़दा टककर मार दी आस्चर की बात है कि इस कार में बच्चे समेत कुल नौ लोग सवार थे इस तरह रात में सफर करना बड़ी घटना को अंजाम दे सकता है और वही हुआ आईए जानते हैं खबर को विस्तार से देवघर के समीप सड़क हाथसे में एक ही परिवार के पांच लोगों की दर्दांक मौत हो गई जबकि चार लोग घायल हो गए गाड़ी चला रहे यूवक की जपकी के चलते पुरा परिवार उजड़ गया तेजरपतार कार सड़क किनारे एक पेंच से ठकरा गई कार के आगे काहिसा पूरी तरस से छतिग्रस्त हो गया और अंदर बैठे सभी लोग गंभी रुप से घायल हो गया हाथसे के सुचना पर चंदरमंडी थाना के पूलिस मौके पर आई घायलों को इलाज के लिए देवघर सदर अस्पताल और जमुई सदर अस्पताल ले जाये गया देवघर सदर अस्पताल पहुँचने पर मान नेहा और उनके दोनों जुणवा बच्चों अभिनंदन और नंदनी की भी मौत हो चुकी थी जमोई के अस्पताल में नेहा की मा सुमित्रा ने दम तोड़ दिया वहीं देवगर सदर अस्पताल से बेहतर इलाज के लिए बाहर ले जाने के करम में नेहा की नानी बबनी देवी की भी जान चली गए बताये गया कि बिहार के आरा जीला के सहर थानच्चत्र के नागेंदर कुमार के दो जुड़ुआ बच्चे पांच वर्ष का बेटा अभिनंदन कुमार और बेटी नंदनी का मुंडन 17 माई दिन सुक्रवार को बाबा धाम में होना था गाड़ी में नागेंदर और उनके दो बच्चे पत्नी नेहा, नेहा की मा सुमित्रा देवी, नेहा की नानी, बबनी देवी, नेहा का भाई आनंद कुमार, गाड़ी चला रहे रोहित कुमार और उनकी मा मीना देवी सहित कुल नौ लोग सवार थे, सभी एक ही परिवार के थ कि सुबह के करीब चार बजे या दर्दनाक हादसा घटित हो गया